Hello, good morning all of you. मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs। आज 18 मई 2020 वार सोमवार के current affair की हम बात करते हैं। साथियों, आज का current affair शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल हमारे द्वारा जो क्वेश्चन ऑफ द डे में क्वेश्चन पूछा गया था उसकी। साथियों, video पूरा देखें, अच्छा लगे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चंस की। कल हमने क्वेश्चन पूछा था कि इस नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल द्वारा विजाग गैस त्रासदी के संबंध में आदेश किस श्रेणी में पारित किया गया है। अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले विजाग यानी कि विशाखापट्टनम के विजाग में गैस लीक हुई थी, तो उस के संबंध में आदेश किस श्रेणी में पारित हुआ है? Option A strict liability principle, option B absolute liability, option C उपरोक्त दोनों और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। साथियों, विजाग गैस त्रासदी के संबंध में जो आदेश पारित हुआ है वो पारित हुआ है स्ट्रिक्ट लायबिलिटी प्रिंसिपल, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर है strict liability principle. National green tribunal ने विजाग गैस त्रासदी के संबंध में जो आदेश पारित किया है वह आदेश किसके तहत आता है? Strict liability principle. इस प्रिंसिपल की बात हम करेंगे कि इस प्रिंसिपल के अंतर्गत आता क्या है, और उससे पहले बात करते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। तो साथियों, विजाग गैस जो त्रासदी है वो आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के आर आर वेंकटपुरम गांव में एक प्लांट में से स्टाइरीन गैस का रिसाव हुआ था। और स्टाइरीन जो गैस है उसका रिसाव होने के कारण होता क्या है, जो स्टाइरीन गैस होती है वह श्वसन प्रणाली को प्रभावित करती है। और जो ये कंपनी थी, ये इस कंपनी का स्वामित्व किसके पास था? दक्षिणी कोरियाई पेट्रोकेमिकल कंपनी एलजी केम के पास था। स्टाइरीन गैस श्वसन प्रक्रिया के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है, श्वसन प्रणाली को यह प्रभावित करती है। साथियों, इससे पहले भोपाल गैस कांड हुआ था, जिसके बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा, जाना होगा। जो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी प्रिंसिपल जो होता है उसके तहत क्या होता है कि कंपनी परिसर से खतरनाक पदार्थ लीक होने की स्थिति में मुआवजा देने के लिए उत्तरदायी नहीं है, इसे मात्र एक दुर्घटना माना जाता है, यानी कि इसमें किसी प्रकार का कोई मुआवजा नहीं मिलता है। साथियों, इसी क्वेश्चन में एक पॉइंट आया था कि एब्सोल्यूट लायबिलिटी। तो बात करते हैं एब्सोल्यूट लायबिलिटी होती क्या है। तो एब्सोल्यूट लायबिलिटी जो होती है उसके तहत कंपनी परिसर में से खतरनाक पदार्थ लीक होने की स्थिति में कंपनी को अनिवार्य रूप से मुआवजे का भुगतान करना होता है।
और यह जो आदेश है ये 1986 में सुप्रीम कोर्ट ने ओलियम गैस रिसाव के संबंध में पारित किया था। जो एब्सोल्यूट लायबिलिटी है उसके सिद्धांत को अनुच्छेद 21, जिसे जीवन का अधिकार कहा जाता है, का हिस्सा माना जाता है। साथियों, जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। तो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखिए, मंजिल पर पहुंचिए, करंट अफेयर पढ़िए और मंजिल पर पहुंचिए। तो शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर जी के क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। निम्न में से चीन को कोरोना वायरस प्रकोप के लिए जिम्मेदार ठहराने के लिए किस देश ने 18 सूत्री योजना पेश की है? Option A Bharat, option B America, option C Italy और ऑप्शन डी जापान। साथियों, वर्तमान में विश्व में कोरोना वायरस महामारी चल रही है और कोरोना वायरस महामारी जो चल रही है इसको जिम्मेदार ठहराने के लिए किसको जिम्मेदार ठहराने के लिए? चीन को। कोरोना चीन को कोरोना वायरस प्रकोप के लिए जिम्मेदार ठहराने के लिए 18 सूत्री एक योजना पेश की गई है और यह योजना पेश किया अमेरिका ने। Option B right answer America. इस जो योजना को विस्तार से प्रस्तुत किया है अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने। वर्तमान में अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? Donald Trump. उन्होंने पेश करते हुए कहा है कि चीन ने खराब मंशा से बातों को छिपाया था और कोरोना महामारी वैश्विक स्तर पर फैलाई थी। मतलब कोरोना महामारी है जिसको वैश्विक स्तर पर फैलाने का श्रेय किसको जाता है? चीन को, ऐसा अमेरिका कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 2, निम्नलिखित में से किस देश की राजकुमारी मारिया गलिटजाइन का निधन हो गया है जिन्होंने भारतीय मूल के सेब से शादी की थी? Option A Italy, option B Spain, option C Austria और ऑप्शन सी डी ऑस्ट्रेलिया। तो साथियों, राजकुमारी मारिया गलिटजाइन जिनका निधन हो गया है वह थी ऑस्ट्रिया की राजकुमारी। Option C right answer Austria और यह है आपकी मारिया गलिटजाइन। मारिया गलिटजाइन जो है उन्होंने भारतीय शेफ, भारतीय शेफ कौन थे? ऋषि कपूर के साथ, सॉरी ऋषि रूप सिंह से शादी की थी और इनकी जो इकतीस वर्ष की उम्र में इनका दिल को दौरा पड़ने से इनका निधन हो गया है मारिया गलिटजाइन का। तो ऑप्शन सी राइट आंसर, वह ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 3, निम्न में से कोरोना वैक्सीन को लेकर ब्रिटेन की किस यूनिवर्सिटी ने बंदरों पर ट्रायल के दौरान सकारात्मक नतीजे प्राप्त किए हैं? Option A Oxford University, option B London University, option C Cambridge University और ऑप्शन डी नालंदा यूनिवर्सिटी।
तो साथियों, ब्रिटेन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने कोरोना वैक्सीन को लेकर बंदरों पर ट्रायल की है, जिसके सकारात्मक परीक्षण परीक्षण देखने को मिले, सकारात्मक नतीजे मिले। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, जो कि यह है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। इसके कुछ पॉइंट्स की बात की जाए तो जो कोरोना वैक्सीन है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने बंदरों पर ट्रायल की है और उसके नतीजे सकारात्मक देखे, और इस ट्रायल के दौरान वैक्सीन के परीक्षण से बंदरों की प्रतिरोधक क्षमता या प्रतिरोधक प्रणाली में कोरोना वायरस के प्रभाव को रोकने की संभावना दिखाई दी। बंदर जो है उनको इंसान का पूर्वज माना जाता है, तो इसलिए उन पर परीक्षण किया गया और अब इस परीक्षण को किस पे किया जाता है? मानव जाति पर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के कानून मंत्री भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा का चुनाव रद्द करने के आदेश पर रोक लगा दी है? Option A Rajasthan, option B Gujarat, option C Maharashtra, option D Kerala. तो साथियों, कानून मंत्री किस राज्य के? गुजरात राज्य के भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा। भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा के चुनाव रद्द करने के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। किस राज्य के कानून मंत्री? गुजरात के। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपाणी। और गुजरात मुख्य सॉरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गृह राज्य है। तो option B right answer Gujarat. साथियों, सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस मोहन एम शांतनगौदर और आर सुभाष रेड्डी की पीठ ने इस आदेश पर रोक लगाई है और इसके साथ ही कानून मंत्री भूपेंद्र सिंह चुड़ासमा के प्रतिद्वंदी कांग्रेस के अश्विनी राठौड़ तथा अन्य को इस अपील पर भी नोटिस जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हर्बल पौधों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए कितने करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? ऑप्शन ए एक हज़ार करोड़ रुपए, ऑप्शन बी दो हज़ार करोड़ रुपए, ऑप्शन सी तीन हज़ार करोड़ रुपए और ऑप्शन डी चार हज़ार करोड़ रुपए। साथियों, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अभी आत्म स्वावलंबन योजना के तहत, जिसको कि प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया है, उसके तहत बीस हज़ार करोड़ रुपए का सॉरी बीस लाख करोड़ रुपए का ब्यौरा दिया है, आर्थिक पैकेज का ब्यौरा दिया है जो कि कोरोना वायरस के चलते दिया गया है। इसी 20 लाख करोड़ में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हर्बल पौधों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए हर्बल पौधों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए 4000 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी है। ऑप्शन डी राइट आंसर 4000 करोड़ रुपए देने की घोषणा की है। क्वेश्चन संख्या छः, हर साल विश्व भर में विश्व दूरसंचार दिवस यानी कि वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए दस मई को, ऑप्शन बी पंद्रह मई को और ऑप्शन सी सत्रह मई को और ऑप्शन डी सत्ताईस मई को।
साथियों, वर्ल्ड टेली कम्युनिकेशन डे और इंफॉर्मेशन सोसाइटी डे मनाया जाता है 17 मई को। ऑप्शन सी राइट आंसर है 17 मई। और इसके अलावा 17 मई को विश्व भर में विश्व सूचना समाज दिवस और विश्व उच्च रक्तचाप दिवस भी मनाया जाता है। साथियों, बात करें विश्व दूरसंचार दिवस की, तो विश्व दूरसंचार जो दिवस है यह 17 मई 1865 को अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की स्थापना की स्मृति में मनाया जाता है। और इस दिवस को मनाने का मुख्य कारण क्या है? मुख्य कारण यह है कि हम अब तक के उन परिवर्तनों को भली भांति समझ सकें जो इन क्षेत्रों में हुए, किसके? संचार प्रणाली के क्षेत्रों में हुए, और इनसे हमारी ज़िंदगी कितनी प्रभावित हुई है। विश्व दूरसंचार दिवस की पहली बार शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और इस बार दुनिया भर में इक्यावनवां विश्व दूरसंचार दिवस मनाया गया है। तो साथियों, आज का हमारा Current Affairs इतना ही है, क्योंकि संडे था, लास्ट डे, और संडे की वजह से हमें कुछ क्वेश्चंस मिल नहीं पाए। साथियों, आज का क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करें तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्न में से किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि Indian Institute of Technology IIT ने एएसटीएम मानक आधारित बैक्टीरिया निष्पादन में सक्षम फेस मास्क तैयार किया है। Option A IIT Delhi, option B IIT Kanpur, option C IIT Roorkee और ऑप्शन डी आईआईटी मुंबई। और साथियों, इसका राइट आंसर आपको Comment box में देना है। तो हम आपके आंसर का वेट करेंगे। साथियों, यदि अब आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो लाइक करें, जो भी क्वेरी जो भी क्वेश्चन है कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर भी कमेंट करें, video का PDF डाउनलोड करें। PDF डाउनलोड करने का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके साथ यदि video अच्छा लगा तो हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको डेली अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। स्टे होम, बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहे, कोरोना वायरस महामारी से बचें। आपका दिन शुभ हो।